नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आज है 15 सितंबर दिन मंगलवार। तो चलिए बिहार के 15 बड़ी खबरों को जानते हैं। तो फटाफट से सभी कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं और साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं और अपनी तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को आप ज़रूर कर दें। बात करते हैं बिहार में कोरोना अपडेट को लेकर। तो बिहार में कोरोना महामारी की संख्या एक लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ छब्बीस तक पहुंच गई है। राज्य में पिछले 24 घंटों में ग्यारह सौ सैंतीस मामले सामने आए हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में 14 लोगों की मौत हो गई है। अब तक कुल मरने वालों की संख्या 822 तक पहुंच गई है। राज्य में अब तक एक लाख तैंतालीस हज़ार तिरपन लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में अठारह सौ पंचानवे संक्रमित मरीज स्वस्थ हुए हैं। बिहार में विधानसभा चुनाव की तैयारी कैसी है यह जानने के लिए दिल्ली से चुनाव आयोग की दो सदस्यीय टीम पटना आई है। सोमवार सुबह चुनाव आयोग के अधिकारी विमान से पटना एयरपोर्ट पहुंचे। पटना से अधिकारी हेलीकॉप्टर से मुजफ्फरपुर गए। सोमवार को चुनाव आयोग के अधिकारियों ने पहले मुजफ्फरपुर फिर पटना में बिहार सरकार के अधिकारियों के साथ बैठक की। मंगलवार को इसी तरह की बैठक भागलपुर और गया में होगी। बैठक में चुनाव आयोग के अधिकारी चुनावी तैयारी की समीक्षा कर रहे हैं। इसके साथ ही अधिकारियों से चुनाव की तारीखों और चरण पर फीडबैक लिया जा रहा है। नालंदा खुला विश्वविद्यालय बिहार का अकेला एक ऐसा विश्वविद्यालय है जिसमें दूर शिक्षा के माध्यम से सवा लाख से अधिक विद्यार्थी एनरोल्ड हैं। नालंदा खुला विश्वविद्यालय की स्थापना के वक्त ही तय था कि इसकी स्थापना नालंदा जिले में होगी, जिसके लिए प्रयास तो सालों से चल रहा, लेकिन प्रयास जमीन पर कुछ माह पहले उतरा। राज्य सरकार ने 10 एकड़ जमीन का आवंटन कर दिया, जहां काम शुरू भी हो गया, लेकिन मौजूदा परिस्थितियों के अनुरूप किसी भी दूर शिक्षा संस्थान को 40 एकड़ जमीन पर निर्माण आवश्यक है, जो नालंदा खुला विश्वविद्यालय के पास नहीं है। इसके बाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने राज्य सरकार को इस मामले की जानकारी दी तो सरकार ने अतिरिक्त जमीन देने से इनकार कर दिया। राज्य सरकार के इस इनकार के बाद नालंदा खुला विश्वविद्यालय की मान्यता पर खतरा हो गया है। शिक्षा विभाग ने Bihar state private universities act 2013 का हवाला देते हुए 10 एकड़ से अधिक जमीन देने से मना कर दिया है। राज्य के पाँच लाख ट्रक ऑपरेटर सोमवार से हड़ताल पर चले गए हैं। सुबह छह बजे से पूरे प्रदेश में ट्रकों का चक्का जाम हो गया है। रविवार को बिहार ट्रक ऑनर्स एसोसिएशन ने 21 सूत्रीय मांगों को लेकर बेमियादी हड़ताल पर जाने की घोषणा कर दी थी। ट्रकों की हड़ताल यदि लंबे समय तक जारी रहे तो फल, सब्जी और अन्य खाद्य पदार्थों की कीमत में बढ़ने की आशंका है। एसोसिएशन के अध्यक्ष भानु शेखर प्रसाद सिंह और महासचिव राजेश कुमार सिंह ने कहा कि राज्य सरकार के बार बार आश्वासन के बावजूद उनकी समस्याओं के निदान के लिए कोई प्रयास नहीं किया गया है और न ही उनकी मांगी मानी जाती है।
Public health engineering department Bihar ने अनुबंध के आधार पर जूनियर इंजीनियर सिविल के रिक्त पदों की भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। जिन्हें उम्मीदवारों को रिक्त में सूची है, उन्हें आधिकारिक website state dot Bihar dot government dot in पर जाने की सलाह दी गई है ताकि आगे के विवरण की जांच की जा सके, ऑनलाइन आवेदन पत्र जमा किया जा सके। बिहार सरकार के पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग विभाग में जूनियर इंजीनियर की दो सौ अट्ठासी वैकेंसी निकली है। इन पदों के लिए 25 सितंबर से 15 अक्टूबर 2020 तक शाम 5 बजे तक आप आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि जारी पदों पर आवेदन ऑनलाइन आमंत्रित किए गए हैं। वहीं उम्मीदवारों के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं रखा गया है। इन पदों पर चयनित उम्मीदवारों को सत्ताईस हजार रुपये प्रति माह दिए जाने का प्रावधान है। लोकसभा में सोमवार को बीजेपी सांसद जगदम्बिका पाल ने भोजपुरी को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग उठाई। शून्यकाल के दौरान सदन में भोजपुरी को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग उठाते हुए जगदम्बिका पाल ने कहा कि भारत की अन्य भाषाओं को भी समृद्ध किए जाने की जरूरत है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि 16 देशों में 20 करोड़ से ज़्यादा लोग भोजपुरी बोलते हैं, इसीलिए इसे आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाए। अगर आप पढ़ाई में काफ़ी तेज़ है लेकिन आपका साथ आपका भाग्य एक वक्त के लिए छोड़ देता है तो आपके साथ क्या हो सकता है ये आप खुद नहीं जानते हैं। इसी तरह का एक मामला दरभंगा जिले का है। जिले के संतोष कुमार यादव ने डॉक्टर बनने का सपना देखा था। मेडिकल कॉलेज में एडमिशन पाने के लिए पूरे साल तैयारी की, लेकिन 10 मिनट की देर ने एक साल बर्बाद कर दिया। संतोष का परीक्षा केंद्र पूर्वी कोलकाता के सॉल्ट लेक टाउनशिप स्थित एक स्कूल में था। उसने 24 घंटे में करीब 700 किलोमीटर की यात्रा की। इस दौरान तीन बार बस बदला, लेकिन परीक्षा केंद्र तक पहुंचने में मात्र उसे 10 मिनट की देरी हो गई। उसे परीक्षा में शामिल होने से रोक दिया गया। तो क्या 10 मिनट 700 किलोमीटर से ज़्यादा थे? इसमें आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगली खबर, मजदूरों के लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। प्रवासी श्रमिकों को बाग उत्थान योजना के जरिए रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। विभिन्न योजना से जोड़कर बाग उत्थान योजना बनाई जाएगी। यह योजना स्वीकृत की प्रक्रिया में है, जल्द ही इसे कार्यान्वित किया जाएगा। कृषि मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने रविवार को बताया कि इस योजना में 10 वर्ष या इससे ऊपर के फलदार वृक्ष, आम एवं लीची निजी क्षेत्र एवं सरकारी नर्सरियों में स्थित वृक्षों का प्रबंधन कराया जाएगा। तो बिहार में आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सियासी पारा चढ़ा हुआ है। वहीं केंद्र सरकार ने जैसे बिहार वासियों के लिए खजाना ही खोल दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से लगातार नई नई सौगातें प्रदेश के लोगों को दी जा रही है।
15 सितंबर यानी कि आज PMmodi वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बिहार में 541 करोड़ की परियोजना का उद्घाटन एवं शिलान्यास करेंगे। इनमें से चार परियोजनाएं जल आपूर्ति, दो सीवरेज ट्रीटमेंट और एक रिवर फ्रंट डेवलपमेंट से संबंधित है। इस मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी शामिल होंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार के सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल को कोरोना हो गया है। इस खबर से बिहार के सियासी गलियारे में एक बार फिर से भूचाल आ गया है। जनार्दन सिंह सिग्रीवाल से संपर्क में आने वाले लोगों से कोरोना टेस्ट कराने की सलाह दी गई है। संसद सत्र के पहले दिन करीब सत्रह सांसदों के कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। सत्र से पहले कई सांसदों की कोरोना जांच कराई गई थी, जिसमें बिहार के महाराजगंज से सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल समेत सत्रह सांसद कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। अगली बड़ी खबर मुंगेर जिले के जमालपुर इंद्ररूप गांव का है, जहां नीतीश सरकार में ग्रामीण कार्य मंत्री शैलेश कुमार का चुनाव प्रचार करने पहुंचे थे। इस दौरान लोगों के साथ उनकी कड़ी बहस हो गई। लोगों ने उनसे कामकाज का हिस्सा मांगना शुरू कर दिया। ग्रामीण मंत्री शैलेश कुमार के ऊपर विकास के बदले जातिवाद करने का आरोप लगाया गया और उन्हें वोट देने से इनकार कर दिया। ग्रामीण ने मंत्री शैलेश कुमार को आईना दिखाते हुए कहा कि उन्होंने जमालपुर का विकास करने के बजाय सिर्फ जातिवाद किया है। विरोध के दौरान स्थानीय लोगों ने ग्रामीण कार्य मंत्री शैलेश कुमार से कहा कि वे लोग आरजेडी या बीजेपी को वोट दे देंगे, लेकिन किसी भी हाल में जेडीयू को वोट नहीं देंगे। मुजफ्फरपुर जिले के एसकेजे लॉ कॉलेज गन्नीपुर में सोमवार को सेटअप और स्पेशल क्लास के नाम पर महाविद्यालय द्वारा छात्रों से आर्थिक शोषण के खिलाफ लॉ कॉलेज के छात्रों ने आवाज उठाई। छात्रों द्वारा महाविद्यालय में जोरदार विरोध प्रदर्शन किया गया। छात्रों ने कॉलेज प्रबंधन पर अवैध वसूली का आरोप लगाकर जमकर हंगामा किया। दरअसल छात्रों का कहना है कि जब कोरोना काल के दौरान कक्षा का संचालन ही पूर्ण रूप से स्थगित था तो ऐसे में छात्र अपनी उपस्थिति कैसे दर्ज करते। एक तरफ जहां लोगों को कोरोना महामारी में आर्थिक स्थिति खराब है, तो वहीं दूसरी ओर महाविद्यालय प्रबंधन जबरदस्ती छात्रों से स्पेशल क्लास के नाम पर माल उगाही का कार्य कर रही है। अगली बड़ी खबर, स्कूल में पढ़ाई लिखाई को लेकर केंद्र सरकार ने गाइडलाइन जारी कर दिया है। कोरोना काल में बच्चों की स्कूल बंद है, ऐसे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक गाइडलाइन जारी किया है, जिसके अनुसार यह कहा गया है कि अधिकतम 50 फीसदी शिक्षक और गैर शिक्षक स्टाफ ऑनलाइन टीचिंग या फिर टेली काउंसलिंग और इससे जुड़े दूसरे कामों के लिए आ सकते हैं। नौवीं से बारहवीं तक के छात्र छात्राएं चाहे तो अपने शिक्षक से मार्गदर्शन, सलाह मशविरा लेने के लिए स्कूल आ सकते हैं, लेकिन इसके लिए उन्हें अपने माता पिता या अभिभावक से लिखित में मंजूरी लेनी होगी। गाइडलाइन के मुताबिक कक्षा में छात्रों के बैठने की व्यवस्था इस तरह से होनी चाहिए कि कुर्सी मेज की दूरी छः फीट होनी चाहिए। कक्षा में अन्य जरूरी गतिविधियों के दौरान शारीरिक दूरी का ध्यान रखना होगा। टीचिंग फैकल्टी को इस बात का ध्यान रखना होगा कि पढ़ाई लिखाई के दौरान छात्र और अध्यापक मास्क पहने हुए हो।
छात्र को आपस में लैपटॉप, नोटबुक, स्टेशनरी शेयर करने की इजाज़त नहीं होगी। इसके अलावा केंद्र ने यह भी कहा है कि इसके अलावा निजी स्कूलों को छूट मिली है, जिसके तहत वे पचास फीसदी शिक्षक के साथ अन्य स्टाफ स्कूल बुला सकेंगे। बिहार के उप मुख्यमंत्री एवं भाजपा के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार मोदी ने ट्वीट करके कहा कि सरकार रघुवंश प्रसाद सिंह की अंतिम इच्छा पूरी कर उन्हें सार्थक श्रद्धांजलि देगी। साथ में उन्होंने कहा कि वे हमें अपने सपने सौंप कर गए हैं। रघुवंश बाबू वैशाली के गौरव, लोकतंत्र की गरिमा, किसानों के खेत और गरीबों की पेट की चिंता करने वाले राजनेता थे। बिहार के भागलपुर में वार्षिक फीस सहित तीन महीने की ट्यूशन माफ कराने की मांग को लेकर अभिभावक ने सोमवार को अलीगंज स्थित संत टेरेसा स्कूल के सामने प्रदर्शन करते हुए भागलपुर हंसडीहा एनएच को जाम कर दिया। अभिभावक ने कहा कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं होती वे लोग आंदोलन करते रहेंगे। उन्होंने कहा कि स्कूल प्रशासन का मैसेज आया है कि बिना फीस जमा किए बच्चों का रिजल्ट नहीं दिया जाएगा, जबकि इस कोरोना वायरस में अभिभावक की स्थिति काफ़ी खराब है। ऐसे में इस तरह के तानाशाही रवैये से छात्र को काफ़ी नुकसान होगा। तो इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। डेली बिहार की बड़ी खबरों को जानने के लिए आप Bihari Media को जरूर सब्सक्राइब करें।